Was the question which we were discussing in the previous lecture, which we left it uncompleted due to some technical problems. So uh, what we must do here, हमको यहाँ पे क्या पता करना था, यहाँ पे हमको नेट moment of force पता करना था about this point. This point is F, about the fulcrum point, जिस पॉइंट पे हमने इसको हिंज करके रखा है या पाइवट करके रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि हमको सबसे पहले देखना होगा कि क्या anti clockwise moment of force है, क्या क्लॉकवाइज moment of force है। तो हमने कहा कि भाई जो anti clockwise moment of force है वो कितना होगा। अब देखो ये पाँच न्यूटन की ये जो फोर्स है ये इसको कैसे घुमाएगा। हम फलक्रम पे अपनी उंगली रख लेते हैं और ये पाँच न्यूटन के फोर्स को हम एनालाइज करते हैं कि ये रॉड को कैसे घुमाएगा। बताओ कैसे घुमा रहा है। ये इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाएगा। यहाँ से इसको पकड़ लो और इसको देखो, पाँच न्यूटन के फोर्स को देखो कैसे घुमाएगा एंटी क्लॉकवाइज। ये वाला, ये भी एंटी क्लॉकवाइज, देख लो, ये रॉड को ऐसे घुमाएँगे, दोनों फोर्सेस एक साथ रॉड को ऐसे घुमा रहे हैं। कैसे घुमा रहे हैं? एंटी क्लॉकवाइज। तो ये anti clockwise moment of force बनाएँगे दोनों ही, ठीक है। कोई ऐसा नहीं होगा कि एक एंटी क्लॉकवाइज बनाएगा दूसरा क्लॉकवाइज बनाएगा और फिर दोनों में से दोनों को हम ऐड करेंगे तो कुछ फोर्स कैंसिल होगा, moment of force कुछ कैंसिल होगा, ऐसा नहीं होगा। यहाँ पे anti clockwise moment of force ही दोनों फोर्सेस बना रहे हैं। तो क्या आएगा, anti clockwise moment of force क्या होगा, पाँच न्यूटन का ये फोर्स है, आप देख पा रहे हो, ये जो पाँच न्यूटन का फोर्स है और perpendicular distance, axis of rotation क्या है, जहां पर हमारा फलक्रम होता है वही तो हमारी एक्सिस ऑफ रोटेशन होती है, जहां पे हमने इसको हिंज करके या पाइवट करके रखा है उसी के अबाउट ये रोटेट करेगा। तो हमारे पास जो ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है वो उसका perpendicular distance from the line of application of force कितना है, पचास सेंटीमीटर। पचास सेंटीमीटर मत लिख देना गलती से भी, हम इसको मीटर में करेंगे और तब हम क्या लिखेंगे इसको। अच्छा, anti clockwise moment of force को हम पॉजिटिव लेते हैं कि निगेटिव, तो हम कहेंगे भाई पॉजिटिव लेंगे। पॉजिटिव कितना, टू पॉइंट फाइव न्यूटन मीटर। अब ये जो anti clockwise moment of force था वो इसकी वजह से था, इसकी वजह से भी उतना ही आएगा। तो हमारे पास जो नेट moment of force आएगा वो कितना आ जाएगा, two point five newton metre into two, जो कि हमको क्या दे देगा, फाइव न्यूटन मीटर, ठीक है। तो नेट moment of force किस तरफ है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है और कैसा है, पॉजिटिव है। नेट moment of force कैसा है हमारा, पॉजिटिव है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है, पाँच न्यूटन मीटर इसका मैग्नीट्यूड है। हमने बताया था कि जो टॉर्क है वो हमारी वेक्टर क्वांटिटी होती है, ठीक है, टॉर्क हमारी वेक्टर क्वांटिटी होती है, इसलिए इसमें हम साइन और एक्सियल वेक्टर होता है वो, ठीक। तो आगे बढ़ते हैं, हम इक्विलिब्रियम की बात करते हैं, जो कि हमारा इस लेक्चर का मेन टॉपिक है, जिसको हमें इसमें कंप्लीट करना है। इक्विलिब्रियम क्या है, तो What is this equilibrium? Suppose there is a body and the net force acting on the body is zero. The net force which is acting on this body is zero. Then the body is said to be in which type of equilibrium? The body is said to be in translational equilibrium. Please keep this in mind that if the net force acting on the body is zero, then the body is said to be in translational equilibrium. If the net moment of force, net moment of force or the torque acting on the body is zero, then the body is said to be in rotational equilibrium. Rotational equilibrium. Okay, so if the net moment of force or the torque which is acting on the body is zero, then it is said to be in rotational equilibrium. Now we will discuss equilibrium in two parts. Equilibrium, one equilibrium is static equilibrium. What is this static equilibrium all about? Suppose there is a body and the net force acting on the body is zero, because that is only the condition of equilibrium. The net force which is acting on the body is zero, but, uh, the body is at rest. It is not moving at all, neither with constant velocity nor with accelerated motion. The body is at rest. So this type of equilibrium is known as static equilibrium. जब हमारी बॉडी रेस्ट पे होती है, उस पे कोई फोर्स नहीं लग रहा, क्योंकि ये तो कंडीशन ही इक्विलिब्रियम की, फोर्स नहीं लगना चाहिए, नेट फोर्स जीरो है और बॉडी रेस्ट पे है, तो वो कैसा इक्विलिब्रियम है? स्टैटिक इक्विलिब्रियम। दूसरे प्रकार का जो इक्विलिब्रियम होता है वो डायनेमिक इक्विलिब्रियम होता है। What is this dynamic equilibrium? Dynamic means the body is moving, the body is in motion, and if the body is in motion, there is a criteria which it has to satisfy to remain in equilibrium. What criteria is it? That the body must be moving, but it should be moving with constant velocity, not with constant speed. Please that, please keep in mind, with constant velocity. Speed is only the magnitude of velocity which we take into consideration. It should move with constant velocity. And if the body is moving with constant velocity, then the acceleration would be zero. Because if acceleration is there, then there must be a change in velocity, because the rate of change of velocity is acceleration. And if the body is moving with constant velocity, suppose 4 meter per second is the magnitude of that velocity, and it is moving in a particular direction, in a certain direction, and it is continuously moving in that particular direction, the acceleration of the body is zero. The acceleration of the body is zero. It is not changing its velocity, neither the magnitude nor the direction. Acceleration is zero. Then what else is zero? Because force is equal to ma.
Force is equal to M A. If acceleration is zero then force is also zero. अगर फोर्स है तो एक्सेलरेशन होगा, एक्सेलरेशन है तो वेलोसिटी में चेंज आएगा, भले ही डायरेक्शन में आए या मैग्नीट्यूड में आए या दोनों में आए, वो डिपेंड करता है। लेकिन अगर फोर्स है तो एक्सेलरेशन होगा, एक्सेलरेशन है तो वेलोसिटी में चेंज आएगा। तो ऐसे मोशन को, अ, ऐसे एक्विलिब्रियम को हम क्या कहते हैं? फोर्स यहाँ पे भी देखिए जीरो हो रहा है, force is zero here also. ऐसे एक्विलिब्रियम को हम डायनेमिक एक्विलिब्रियम कहते हैं, जब बॉडी मोशन में है लेकिन वो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही है। Now what is the example of this dynamic equilibrium? So the rain drops falling from the sky, this is the example of dynamic equilibrium. The raindrops which are falling from the sky, this is the example of dynamic equilibrium. Now first analyze the raindrop. Suppose this is my raindrop. I have made a free body diagram of this raindrop. I will show all the forces which can be acting or the or possibly acting on this raindrop. What are the forces which can be acting on this raindrop? The raindrop is coming downwards, नीचे आ रही है, तो कौन सा फोर्स होगा? F gravity. ठीक है, नीचे आ रही है तो ग्रेविटी का फोर्स लग रहा है, नीचे खींच रहा है इसको। And the surrounding air, the surrounding atmosphere is applying a force on it, और वो फोर्स को हम नाम क्या देते हैं? Viscous force. तो हम ऊपर की तरफ क्या लगाते हैं? विस्कस, एफ विस्कस। ठीक है, जो अगल-बगल की हवा है वो रेन ड्रॉप के ऊपर कैसा फोर्स लगा रही है? विस्कस फोर्स। ठीक है, अब ये एफ विस्कस जो है वो एफ ग्रेविटी के बराबर हो जाता है। ठीक है, ग्रेविटी का फोर्स नीचे खींच रहा है, विस्कस फोर्स ऊपर लग रहा है, दोनों ही फोर्सेस का मैग्नीट्यूड बराबर हो गया, डायरेक्शन पहले से अपोजिट था, दोनों एक दूसरे को काट देंगे, नेट फोर्स जो आएगा वो क्या आ जाएगा? जीरो आएगा। अब नेट फोर्स जो रेन ड्रॉप पे लग रहा था वो जीरो हो गया, लेकिन रेन ड्रॉप नीचे आ रही है, कैसे आ रही है? नेट फोर्स तो जीरो हो गया, कांस्टेंट वेलोसिटी से नीचे आ रही है, एक्सेलरेटेड मोशन नहीं कर, it is not doing any type of accelerated motion, it is not undergoing motion under gravity because the gravitational force is now being balanced by the viscous force, and these two forces are equal and opposite in nature, therefore they are cancelling one another. और नेट फोर्स जीरो हो गया, जिसकी वजह से एक्सेलरेशन भी जीरो हो गया, कांस्टेंट वेलोसिटी से रेन ड्रॉप नीचे आएगी। इस कंडीशन को हम क्या कहेंगे? डायनेमिक एक्विलिब्रियम की कंडीशन कहते हैं। तो उम्मीद है समझ में तो आ गया होगा कुछ कुछ। ठीक है, तो डायनेमिक एक्विलिब्रियम का एग्जाम्पल पूछ लेता है कि भाई क्या एग्जाम्पल है, तो रेन ड्रॉप्स इसका एग्जाम्पल है, ध्यान रखिएगा। 2015 में क्वेश्चन पूछा था, there was a question from 2015 paper and this question was, if a beam balance is there and it is resting horizontally, then what type of equilibrium is it? Beam balance is there and it is resting horizontally.
Beam balance is there and it is at rest horizontally. Then what type of equilibrium is it? कौन सा equilibrium है ये, static है कि dynamic है? It is resting horizontally, it is not moving, and if a body is not moving and there are no forces acting on it, it is at rest, then what type of equilibrium is it? It is static equilibrium. Please do keep in mind this thing, you should keep in mind. What is the difference between static equilibrium and dynamic equilibrium? In static equilibrium, the body is at rest. In dynamic equilibrium, the body is in motion. And in both the equilibrium, the net force acting on the body is zero. Now please come on to some questions through which we will practice the concepts. Okay, so we are moving on to questions, question part. So before moving on to question part, we would, uh, inculcate a concept in our mind, principle of moment of force at equilibrium. So what is this principle of moment of force at equilibrium? As I discussed earlier, that this one, if the body has to be in rotational equilibrium, अगर body को rotational equilibrium में होना है तो जो net moment of force होगा या torque होगा body पे वो ज़ीरो होगा। ठीक है, net moment of force होगा वो ज़ीरो होना चाहिए अगर बॉडी को रोटेशनल इक्विलिब्रियम में होना है। So what do we decipher from this? The net moment of force must be zero. As anti-clockwise moment of force is taken to be positive, clockwise moment of force is taken to be negative. Therefore, anti-clockwise moment of force must be equal to clockwise moment of force. This you should keep in mind, that if a body is in rotational equilibrium, then this condition must be fulfilled. Then only a body can be in rotational equilibrium. Now we will practice this concept. This is a very, very important concept. Very, very important point actually. And this concept we will practice in the form of numericals, because only practice makes you perfect. So now a numerical, a very simple one in which you can understand what is it actually saying. So a very simple numerical. So there is this meter scale, and on one end it is 0 centimeter, on the other end it is 100 centimeter. So it is a 1 meter ruler actually. On 10 centimeter mark we have put a mass of 5 kg. हमने 5 kg का भार रखा है 10 सेंटीमीटर पे, और 10 केजी का भार आपको बताना है कि हम कहाँ पे रखें। अगर हमने इस रूलर को we have pivoted it, we have hinged it at its mid point, हमने इसको हिंज किया है 50 सेंटीमीटर पे। आपको बताना है कि 10 केजी के भार को हम कहाँ पे रखेंगे जिससे कि ये जो रूलर है ये रोटेशनल इक्विलिब्रियम में आ जाएगा, ना इधर टिल्ट करेगा ना इधर जाएगा। तो हम 10 केजी को कहाँ पे रखें? ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो हमको क्या करना है, एक ही चीज़ ध्यान में रखनी है कि anti clockwise moment of force जो होगा वो किसके बराबर होगा, क्लॉकवाइज मोमेंट ऑफ फोर्स के बराबर आएगा। तो अब हम, अ, anti clockwise moment of force को क्या लेंगे, आपको ये ध्यान रखना है। Anti clockwise moment of force कौन बना रहा है पहले ये बताओ, कौन वाला मास बनाएगा? ये वाला मास इसको अगर यहाँ पे ये पाइवट है, हिंज्ड है, तो यही इसकी एक्सिस ऑफ रोटेशन होगी। हम यहाँ से इसको पकड़ लेते हैं। फाइव के जी जो है वो इसको ऐसे घुमाएगा ऐसे, दस के जी इसको ऐसे घुमाएगा ऐसे क्लॉकवाइज, पाँच के जी ऐसे एंटी क्लॉकवाइज, ये इसको ऐसे घुमाएगा, ये इसको ऐसे घुमाएगा। तो anti clockwise moment of force किसकी वजह से आएगा, पाँच के जी की भार की वजह से। तो हम यहाँ पे फोर्स क्या लिखेंगे, फाइव के जी मत लिखना गलती से भी, फाइव के जी एफ क्या लिखोगे, फाइव के जी एफ। अगर मेरे तरीके का होगा कोई एग्जामिनर तो नंबर काट लेगा इसी पे, फाइव के जी एफ। अच्छा, perpendicular distance from the line of action of force, this is the line of action of force and the axis of rotation, this is the axis of rotation. ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमें पता करना है, यहाँ से यहाँ तक दस है, यहाँ से यहाँ तक पचास है, तो यहाँ से यहाँ तक कितना होगा बोलो, चालीस, चालीस ही तो होगा भाई, ये थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। हमने यहाँ पे लिख दिया चालीस centimetre. Clockwise moment of force को हम क्या लेंगे, तो क्लॉकवाइज मोमेंट ऑफ फोर्स इसकी वजह से आ रहा टेन के जी एफ। अब डिस्टेंस तो पता नहीं, तो डिस्टेंस को हम क्या मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं। तो यहाँ से एक्स आपको कितना मिल जाएगा, एक्स हमको मिल जाएगा ट्वेंटी सेंटीमीटर, है ना, ठीक है। तो बीस सेंटीमीटर पे यहाँ से हमको दस के जी के भार को रखना होगा, जिससे कि it should be balanced horizontally, okay, it should not tilt in any side, ठीक है, ना लेफ्ट टिल्ट हो ना राइट टिल्ट हो, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, इस तरीके से हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं। अब ये 2012 का क्वेश्चन था, आपसे पूछा था कि भाई ये हमारे पास एक सी सॉ है, ठीक है, इसको हमने यहाँ पे हिंज करके रखा हुआ है। जब हमने इसको यहाँ पे हिंज करके रखा हुआ है, पाइवट करके रखा हुआ है, एक बालक तीस के जी का यहाँ पे बैठा है, ये बालक है, चालीस के जी की सुंदर कन्या को कहाँ पे बैठा लें, चालीस के जी की सुंदर कन्या को कहाँ पे बैठा लें, नाम ये नहीं दिया था, नाम मैं अपने आप से बता रहा हूँ।
40 केजी की बालिका को कहाँ पे बैठा लेंगे कि जिससे ये सी सॉ बैलेंस हो जाए, ठीक है, ना इधर जाए ना इधर जाए, तो कहाँ बैठा ले, बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन जैसा अभी हमने किया है। तो क्या करेंगे, moment of force को बैलेंस करेंगे। Anti clockwise moment of force is equal to clockwise moment of force. 30 KG इसको ऐसे घुमाएगा, 40 केजी इसको ऐसे घुमाएगा, ये इसको एंटी क्लॉकवाइज, ये इसको clockwise. Anti clockwise moment of force क्या आएगा, 30 इंटू टू, और जो clockwise moment of force होगा वो हमारा कितना आएगा, वो हमारे पास आएगा 40 इंटू एक्स, ठीक है। ये एक्स डिस्टेंस मान लेते हैं क्योंकि यही हमारा एक्सेस ऑफ रोटेशन होगा, ठीक है। 30 K G F into two, forty K G F into X, X हमारे पास कितना आ जाएगा, three by two is equal to one point five metre, ठीक है। 1.5 मीटर मतलब यहाँ से कितना डिस्टेंस पे हम सुंदर कन्या को बैठा लेंगे, 1.5 मीटर के डिस्टेंस पे हम इसको बैठा लेंगे। तो ये बालक और सुंदर कन्या बिल्कुल एक्विलिब्रियम की पोजीशन पे, हॉरिजॉन्टली एक्विलिब्रियम की पोजीशन पे आ जाएँगे। आगे बढ़ते हैं। अब देखो क्वेश्चंस आते हैं मास ऑफ रूलर के ऊपर। याद रखिए कि जो रूलर का जो वेट होता है हमेशा उसके मिड पॉइंट पे एक्ट करता है। मान लो कि ये रूलर है, ठीक है। अब यहाँ पे हमने इसको ऐसे, यहाँ पे हमने इसको ऐसे, तो ये ज़ीरो सेंटीमीटर है, ये हंड्रेड सेंटीमीटर है, रूलर का मास है एम। अब बताओ कि इसका जो वेट होगा वो कहाँ पर एक्ट करेगा। बस ये कॉन्सेप्ट दिमाग में रखना बहुत आसान है। इसका जो वेट होगा वो कहाँ पे एक्ट करेगा, इसका वेट कहाँ पे एक्ट करने वाला है, तो इसका वेट इसके मिड पॉइंट पे एक्ट करता है। फिर से बोलो, इसका वेट इसके मिड पॉइंट पे एक्ट करेगा। इसका मिड पॉइंट कहाँ होगा, ये रूलर 100 सेंटीमीटर का है तो इसका मिड पॉइंट 50 सेंटीमीटर पे होगा। 50 सेंटीमीटर पे इस रूलर का वेट एम जी एक्ट करेगा नीचे की तरफ, वर्टिकली डाउनवर्ड्स। तो यहाँ से हम इस कंसेप्ट से मास ऑफ रूलर भी निकाल सकते हैं। तो आइए आगे देखते हैं कुछ क्वेश्चंस। अब इस वाले क्वेश्चन को देखिए, हमारे पास रूलर था, 30 सेंटीमीटर पे हमने इसको पाइवट किया है, हिंज किया है, ये हमारा फलक्रम पॉइंट है एफ, ठीक है। 0 सेंटीमीटर पे हमारा 10 केजी का मास लटक रहा है। हमसे कहा गया है कि ये रूलर हॉरिजॉन्टली बैलेंस्ड है, ये रूलर हॉरिजॉन्टली बैलेंस्ड है। मास ऑफ रूलर बताओ, हमसे क्या पूछा है, mass of ruler, ruler, mass of ruler बताना है, ठीक है। तो ये हमसे कंडीशन दे दी है कि बैलेंस्ड है, हॉरिजॉन्टली बैलेंस्ड है। अच्छा बताओ, इस रूलर का जो वेट होगा वो कहाँ पर एक्ट करेगा, इस रूलर का जो वेट होगा वो कहाँ पे एक्ट करेगा। सीधी सी बात है, 50 सेंटीमीटर पे, 50 सेंटीमीटर पे, क्योंकि ये 100 सेंटीमीटर का है, मिड पॉइंट पे इस रूलर का वेट एक्ट करेगा। वो वेट कितना होगा, एम जी, ठीक, समझ गए, एम जी होगा।
अब सुनो, ये फलक्रम पॉइंट है, जहाँ पे हमारा फलक्रम पॉइंट होता है उसी को हम पकड़ लेते हैं, इधर से घुमाओ और इधर से घुमाओ, ठीक है। फलक्रम पॉइंट को तुम पकड़ लो और फिर हम moment of force को उसी पॉइंट के अबाउट, फलक्रम पॉइंट के अबाउट बैलेंस कर देंगे। तो यहाँ पे हमने इसको पकड़ लिया, हमने इसी के, अ, इसी पॉइंट के अलोंग हमको क्या करना है, moment of force को बैलेंस करना है। तो देखो 10 केजी का मास इसको इधर घुमाएगा एंटी क्लॉकवाइज, और ये जो रूलर का वेट है, ये रूलर का जो वेट आ रहा है वो इसको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाएगा। बस हो गया। क्या करना है, anti clockwise moment of force is equal to clockwise moment of force. Ten K G into small G भी लिख लो, ठीक है, ten K G into small G. यहाँ पे भी क्या है, एम इंटू जी है, तो जी से जी कट जाएगा, वरना जी कटेगा नहीं, आप फालतू में परेशान हो जाओगे, ठीक है। तो आप ten K G into small G into distance क्या है, डिस्टेंस क्या है thirty is equal to M G into, ये डिस्टेंस कितनी है हमारी ट्वेंटी, ठीक है। हमको यहाँ से एम पता करना है, जी से जी तो कट गया, जी से जी आपको काटना है, इसीलिए मैंने कहा था कि आप यहाँ पे जी भी लिख लो, क्योंकि एक्चुअली मास नहीं होता है फोर्स, फोर्स क्या होता है, वेट होता है, weight is equal to M G, ठीक है। तो मास तो हमने लिख दिया टेन के जी, इसके आगे स्मॉल जी लगा दिया, नहीं तो हम टेन के जी एफ भी लिख सकते थे, तो यहाँ पे हमको एम के जी एफ लिखना पड़ता, ठीक है। दोनों तरफ हमको प्रिंसिपल ऑफ होमोजीनिटी को फॉलो करना है। तो ten K G into small G into thirty, M into G into twenty, तो एम हमारे पास कितना आ जाएगा, <clears throat> M हमारे पास आ जाएगा ten into thirty upon twenty, ये हमारे पास आ जाएगा फिफ्टीन के जी, ठीक। अब हम एक 2017 का क्वेश्चन देखने जा रहे हैं। 2017 स्पेसिमेन पेपर का क्वेश्चन था, फिर हम 2017 में जो इसके ऊपर क्वेश्चन आया था वो भी देखेंगे। तो 2017 स्पेसिमेन पेपर का क्वेश्चन था, आइए देखते हैं। आपसे पूछा गया था कि ये हमारे पास रूलर है, 5 सेंटीमीटर पे हमारा जो है ये 40 जी का वेट नीचे लग रहा है। देखो 40 जी है तो हम क्या कहेंगे, वेट है, ठीक है। अगर 40, अ, के जी होता तो हम क्या कहते हैं कि मास है। तो इस पॉइंट पे हमारा 40 जी वेट एक्ट कर रहा है, ये रूलर बैलेंस्ड है। तो सीधी सी बात है कि यहाँ पर 40 जी एक्ट कर रहा है, ये इसको कैसे घुमाएगा, एंटी क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज घुमाने के लिए भी कोई फोर्स होना चाहिए, वो कौन प्रोवाइड करेगा, वेट प्रोवाइड करेगा। वेट कहाँ पे एक्ट करेगा, 50 सेंटीमीटर पे। इस रूलर का वेट 50 सेंटीमीटर पे एक्ट करेगा। इसको हम क्या कह देंगे कि ये एम जी है, ठीक है। हमने क्या कह दिया कि ये एम जी है। ये इसको कैसे घुमाएगा, ऐसे अभी जैसा किया बिल्कुल वैसा ही question. Clockwise moment of force is equal to anti clockwise moment of force. Anti clockwise moment of force ये बना रहा, हम क्या लिखेंगे, फोर्टी जी इंटू थर्टी और पाँच, पाँच और तीस के बीच में ट्वेंटी फाइव, ठीक, ये, ये डिस्टेंस कितना होगा? 25। ये डिस्टेंस कितना आ जाएगा? 20, 50 और 30, 50 माइनस 30 20, और ये हम लिख देंगे एम जी इंटू ट्वेंटी, तो जी से जी मरेगा, एम आप निकाल लोगे कि क्या होगा। ठीक, आराम से निकल सकता है, कोई दिक्कत नहीं, सिंपल मैथ्स है। आगे बढ़ते। अब आपसे क्या कहा था कि हमारे पास एक हाफ मीटर रूलर है, 2017 का ये क्वेश्चन है। हाफ मीटर रूलर मतलब कितने सेंटीमीटर का होगा? 50 सेंटीमीटर का बना लेते हैं। ठीक, ये ज़ीरो, ये 50। फिर कहा था कि भाई एक एंड पे हमने 20 जी एफ का वेट सस्पेंड कर दिया है, तो 50 सेंटीमीटर पे हमने 20 जी एफ वेट सस्पेंड कर दिया। हमने इसको हिंज किया है या पाइवट किया है या इसका जो फलक्रम पॉइंट है वो दिया था 29 सेंटीमीटर पे है, तो हमने यहाँ पे बना दिया कि भाई इसका जो फलक्रम पॉइंट होगा वो 29 सेंटीमीटर पे होगा। आ रही कुछ बात समझ में? 29 सेंटीमीटर पे है इसका फलक्रम पॉइंट जहाँ पे हमने इसको हिंज किया है। फिर से वही कंडीशन इसने दे दी थी। कंडीशन क्या दी थी कि भाई ये जो रॉड है आपकी ये हॉरिजॉन्टली इक्विलिब्रियम में है, मास बता दो, रूलर का मास बता दो। रॉड क्या, रूलर ही हॉरिजॉन्टली इक्विलिब्रियम में है, इसका मास बताना है। तो भाई इसका मास कहाँ पे, वेट इसका कहाँ पे एक्ट करेगा? इसका वेट एक्ट करेगा बिल्कुल मिड पॉइंट पे। इसका वेट कहाँ पे एक्ट करेगा? बिल्कुल मिड पॉइंट पे। तो मिड पॉइंट पे इसका वेट एक्ट करेगा, मतलब 25 सेंटीमीटर पे एम जी वेट एक्ट करेगा। करेगा कि नहीं करेगा? ये इसको कैसे घुमाएगा? ऐसे। ये इसको कैसे घुमाएगा? ऐसे। ठीक। अच्छा, यहाँ पे 20 जी एफ दिया गया है, मतलब ये क्या है? वेट है। ठीक है, वन के जी एफ में कितने होते हैं? 9.8 न्यूटन। वन जी एफ में कितने होते हैं? 980 डाइन। ध्यान रखना इस चीज़ का। वन के जी F nine point eight newton, one G F nine eighty dyne. तो अब यहाँ पर हमको ट्वेंटी जी एफ दिया गया है, ऑलरेडी हमारा वेट है। ठीक है, हम क्या लिखें? हम इसको एम जी एफ लिख देते हैं। ठीक है, जी लगाने की कोई ज़रूरत नहीं, एम जी एफ लिख देते हैं। नहीं समझ में आ रहा, देखो या तो तुम वेट को एम जी लिखो, वेट को एम जी नहीं लिख रहे हो तो भी कोई दिक्कत नहीं। जैसे मान लो तुमको वेट, अ, मास दिया गया है दो के जी का, ठीक है, तो तुम ऐसा लिख सकते हो कि वेट क्या होगा टू जी, ऐसा लिख लो। नहीं तो तुम ऐसे भी लिख सकते हो कि ये टू के जी एफ है। अगर इसी को तुम्हें जी एफ में लिखना हो तो क्या लिखोगे? वन के जी में कितने ग्राम होते हैं? दो हज़ार, तो दो हज़ार जी एफ है।
ठीक है, कुछ आ रही है बात समझ में? दो के जी एफ या दो हज़ार जी एफ या टू जी, तो हमने क्या लिख दिया, एम जी एफ। ठीक है, तो अब हमारा किसमें आ जाएगा, जो रूलर का जो मास होगा वो ग्राम्स में आ जाएगा। ठीक है, तो अब हमको क्या करना है, सीधे सीधे moment of force balance करना है। Anti clockwise moment of force is equal to clockwise moment of force. तो हम क्या करेंगे, एम इंटू यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, twenty nine minus twenty five four. ठीक है, अच्छा ट्वेंटी जी एफ एक तरफ है तो हमने ट्वेंटी लिखा। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना हुआ है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस है ट्वेंटी वन। आप यहाँ से एम निकाल देना, एम जो आएगा वो ग्राम्स में आएगा, ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो समझ में आए, यूनिट्स थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, प्रिंसिपल ऑफ होमोजीनिटी को हमें फॉलो करके चलना है। हमने एक तरफ जी एफ लिया, एक तरफ के जी एफ लिया, एक तरफ जी एफ लिया, एक तरफ स्मॉल जी कर दिया, तो ये आंसर हमारा गलत कर देगा। ठीक है, या तो दोनों ही तरफ हमको मतलब प्रिंसिपल ऑफ होमोजीनिटी को फॉलो करना है। ठीक, अब कपल पूछ रहे थे कि भाई कपल क्या होता है, तो कपल भी बता देता हूँ, बस दो मिनट का टाइम दो। अब कपल क्या है, pair of equal and opposite forces responsible for turning effect. Turning effect के लिए हमको कपल की आवश्यकता पड़ती है। कभी भी एक अकेला फोर्स टर्निंग इफेक्ट नहीं दिखा सकता। टर्निंग इफेक्ट के लिए हमको कपल की जरूरत पड़ती है। कपल मतलब नाइस कपल मतलब दो, दो होने चाहिए, ठीक है, और दोनों ही एक जैसे होने चाहिए। Pair of equal and opposite forces responsible for turning effect. ठीक, अब अभी इसका एग्जाम्पल हमने देखा था, अगर थोड़ा सा दिमाग लगाओ, अब इस पे हमने एक न्यूमेरिकल किया है, न्यूमेरिकल में दिखा दे रहा हूं आपको, आपको कुछ याद आएगा। ये देखो, यहाँ पे ये पांच न्यूटन का फोर्स नीचे, पांच न्यूटन का ही ऊपर, तो दोनों ही इक्वल फोर्सेस हैं, इक्वल हैं मैग्नीट्यूड में तो दोनों इक्वल हैं, और अपोजिट है डायरेक्शन में, अपोजिट है डायरेक्शन में। दोनों का क्यूमुलेटिव इफेक्ट क्या आया कि दोनों ने इस रूलर को या इस रॉड को एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर दिया, टर्न कर दिया एंटी क्लॉकवाइज। तो टर्निंग इफेक्ट के लिए हमको दो फोर्सेस की ज़रूरत पड़ती है। वो दो फोर्सेस कैसे होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए, अपोजिट होने चाहिए। जैसे आप टंकी को खोलते हो, तो जब आप टंकी को खोल रहे होते हो उस टाइम पे आप एक फोर्स ऐसे लगा रहे होते हो और एक फोर्स ऐसे लगा रहे होते हो। इन दोनों फोर्सेस का क्यूमुलेटिव इफेक्ट क्या आता है कि टंकी ऐसे खुल जाती है, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में टंकी हमारी खुल जाती है। तो ये हमारा कपल होता है। कपल का मतलब दो फोर्सेस कैसे, इक्वल और अपोजिट। बस इतनी सी बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी थी। चलिए आ, मैं यहाँ पे इस लेक्चर को ख़त्म करता हूँ। अगर सेंटर ऑफ मास या सेंटर ऑफ ग्रेविटी में कोई दिक्कत आएगी तो वो भी उस पर भी हम आगे लेक्चर बना देंगे। फिलहाल जो भी इस चैप्टर में कोर चीज़ें थी वो मैंने सारी कवर कर दी हैं, और जहाँ तक moment of force की बात है उस पर क्वेश्चन आएगा तो आप छोड़ के नहीं आओगे, आप उसको कर लोगे अगर आपने इस लेक्चर को सही से फॉलो किया है तो। दो प्रीवियस वाला भी, ठीक है। तो पढ़ाई करते रहें, ऑल the very best.